नमस्कार दोस्तों तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे टिप टिपवा की कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक थी बुढ़िया, उसका एक था पोता। पोता रोज रात में सोने से पहले दादी से कहानी सुनता। दादी रोज उसे तरह तरह की कहानियाँ सुनाती। एक दिन मूसलाधार बारिश हुई। ऐसी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी। सारा गाँव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था। टिप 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 टिप। इस बात से बेखबर पोता दादी के गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। बुढ़िया खींचकर बोली, रे क्या बच, अरे क्या बचवा का कहानी सुनाए? ई टिपटिपवान से जान बचे तब ना। पोता हाँ, पोता होता उठकर बैठ गया। टिपटिपवा क्या शेर बाघ से भी बड़ा होता है? दादी छत से टपकते हुए पानी की तरफ़ देखकर बोली हाँ बचवा, ना शेरवा ना के डर, ना बाघवा के डर डर तो डर टिपटिपवा के डर। संयोग से मुसीबत का मारा एक बाघ बारिश से बचने के लिए झोपड़ी के पीछे बैठा बैठा था। बेचारा बाघ बारिश से बारिश से दुखी हुआ था। बुढ़िया की बात सुनते ही वह और डर गया। अब यह टिपटिपवा कौन सी बला है? ज़रूर यह कोई बड़ी, बड़ा जानवर है। तभी तो बुढ़िया शेर बाघ से ज़्यादा टिपटिपवा से डरती है। इससे पहले कि बारिश बाहर आकर वह मुझे, मुझ पर हमला करे, मुझे ही यहाँ से भाग जाना चाहिए। बाघ ने ऐसा सोचा और झटपट वहाँ से दुम दबाकर भाग गया।
उसी गाँव में एक धोबी रहता था। वह भी बारिश से परेशान था। आज सुबह से उसका गधा गायब था। सारा दिन वह बारिश में भीगता रहा और जगह जगह गधे को ढूंढता रहा और ज, और जगह जगह खोजता रहा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। धोबी की पत्नी बोली, जाकर गाँव के पंडित जी से क्यों नहीं पूछते? वे बड़े ज्ञानी हैं, आगे पीछे सबके हाल की उन्हें खबर रहती है। पत्नी की बात धोबी को जफ गई। अपना मोटा लठ उठाकर वह पंडित जी के घर की तरफ़ चल पड़ा। उसने देखा कि पंडित जी घर में जमा बारिश का पानी उलीच उलीच कर फेंक रहे फेंक रहे हैं। धोबी ने घबराते हुए पूछा, महाराज, मेरा गधा सुबह से नहीं मिल रहा है। जरा पोथी बेचकर बताइए तो वह वह कहाँ है? सुबह से पानी उलीचते उलीचते पंडित जी थक गए थे। धोबी की बात सुनी तो झुझुला पड़े और बोले, मेरी पोती, पोथी में तेरे गधे का पता है क्या? जो आ गया पूछने। अरे जाकर ढूंढ उसे किसी गड्ढे पोखर में। और पंडित जी लगे फिर पानी उलीचने। धोबी वहाँ से चल दिया। चलते चलते वह एक तालाब के पास पहुँचा। तालाब के किनारे ऊँची ऊँची घास उग रही थी। धोबी घास में गधे को ढूँढने लगा। किस किस्मत का मारा बेचारा बाघ टिपटिपवा के डर से वहीं घास में छिपा बैठा था। धोबी को लगा कि बाघ ही उसी का गधा है। उसने आँख देखा न ताव और लगा बाघ पर मोटा लठ बरसने। बेचारा बाघ इस अचानक हमले से एकदम घबरा गया। बाघ ने मन में मन ही मन सोचा, लगता है यही टिपटिपवा है। आखिर इसने मुझे ढूंढ ही लिया। अब अपनी जान बचानी है तो यह जो कहे चुपचाप करते जाओ। आज तूने बहुत परेशान किया है, मार मार कर मैं तेरा कचूमर निकाल दूँगा। ऐसा कहकर धोबी ने बाघ का कान पकड़ा और उसे खींचता हुआ घर की तरफ़ चल पड़ा, चल दिया। बाघ बिना चू चपड़ किए भीगी बिल्ली बना धोबी के पीछे पीछे चल दिया। बाघ बिना चू चपड़ किए भीगी बिल्ली बना झोपड़ी के पीछे पीछे चल दिया। घर पहुंचकर धोबी ने बाघ को खूंटे से बाँध दिया और सो गया। सुबह जब गाँव वाले वालों ने धोबी के घर के बाहर झूंटे में से एक बाघ को बंधे देखा तो उनकी आँखें खुली खुली रह गईं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।